नमस्कार दोस्तों, मैं पंडित आशुतोष त्रिपाठी वाराणसी से हस्तरेखा के वीडियो में आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं। आज मैं जिस विषय पे बात करने वाला हूं वो कुछ ऐसे बच्चे जो स्वार्थी होते हैं, उनके अंदर स्वार्थ की भावनाएं होती हैं। वो कौन से ऐसे हथेली पर संकेत है जो आप देख के माता-पिता बच्चों की हथेली में ऐसे हाथ करेंगे, देखेंगे वो निकलेगा कि बच्चे स्वार्थी दिखाई देंगे। वहाँ पे कुछ उपाय करके उनकी चीज़ों को हम बदल सकते हैं, उनके नेचर को बचपन से ही बदल देते हैं, जिसके कारण से उनका भविष्य बड़ा अच्छा हो जाता है। बड़े में भी होगा, बड़े भी कुछ उपाय कर ले तो उनको भी बड़ा राहत मिल जाएगा, क्योंकि स्वार्थी लोग किसी के नहीं होते हैं। स्वार्थी लोगों को लोग नहीं पूछते हैं, अपने तक नहीं पूछते हैं, और ऐसे लोगों का 45 साल के बाद कोई अपना नहीं हो पाता। तो उन सभी योग को हथेली पर जानेंगे क्या क्या लक्षण होते हैं और उनके उपाय को भी हम जानने का प्रयास करेंगे कि वो उपाय क्या है। पहला संकेत जैसा आपको दिखाई दे रहा है, अगर राहु का गड्ढा ज़्यादा हो, ठीक, तो ये लोगों को लगता है कि आप सेल्फिश हो, आप में कम हो गए, लेकिन लोगों को ज़्यादा लगे कि आप सेल्फिश हो, अगर ये राहु का गड्ढा ज़्यादा हो, ठीक। और हथेली जो आपको दिखाई दे रहा है, हथेली अगर आपका ऊपर का उंगली बड़ा हो और हथेली छोटा हो, या ये बड़ा हो वो छोटा, उंगली छोटा हो हथेली बड़ा हो, हथेली बड़ा हो उंगली छोटा हो, अगर इस तरह के भी लक्षण हैं, अगर इस तरह के भी योग बन रहे हैं, तो समझिए कि बच्चे में या बड़ों में एक स्वार्थ की भावनाएं दिख जाएगा। और ऐसे लोगों का देखा गया है राहु ज़्यादा प्रभावी करता है, और बृहस्पति भी अगर राहु से प्रभावित होता है तो भी ऐसे लोगों में स्वार्थ की भावनाएं आ जाती हैं। या दूसरे घर में शनि राहु मंगल बैठ जाए तो भी स्वार्थ की भावनाएं लोगों में दिखाई देता है। अगर हम बात करें हथेली का तो यही दो योग है, राहु का गड्ढा और आपका उंगली छोटा या उंगली का बड़ा होना, या हथेली बड़ा हो या उंगली छोटा हो। तो क्या कर सकते हैं, देखिए ऐसे में क्या करना चाहिए, बच्चों को शेयरिंग सिखाइए। बच्चों को बोलिए कि आप शेयरिंग करना सीखो। आप लोग बचपन से उन्हें शेयरिंग करने का आदत डालिए। और सरपोखा की जड़ या, या बच की जड़ गले में उनके पहना दीजिए, ठीक। और गरिष्ठ भोजन रात को नहीं देना है, ठीक। और सुबह हल्का, मतलब गरिष्ठ भोजन रात को नहीं देना है, हल्का भोजन उनको बच्चों को देने का प्रयास करना है। ख़ास तौर से सूर्योदय के बाद तो गरिष्ठ भोजन नहीं देना है। सूर्योदय हुआ तो सूर्योदय के बाद गरिष्ठ भोजन नहीं देना, रात को दे सकती है लेकिन सूर्योदय के बाद गरिष्ठ भोजन नहीं देना है, ठीक है। तो कुछ ऐसे उपाय हैं, चंदन का लगा सकते हैं, चंदन बच्चे को हमेशा लगाने को बोलिए, ठीक। और जो उपाय बताएँ आपको वो करिए। बच की लकड़ी, सरपोखा की लकड़ी गले बना दीजिए, शेयरिंग करना सिखाइए। तो इन सब चीज़ों से आपका स्वार्थ का जो चीज़ें बच्चों में आ रही हैं वो बहुत हद तक कम होगा और बच्चा धीरे धीरे भविष्य में आगे बढ़ता हुआ चला जाएगा। नहीं तो पैंतालीस साल के बाद काफ़ी दिक्कत हो जाता है। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब करें। फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक करें, शेयर करें। यूट्यूब पर देख रहे हैं लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।